पोर्टर को बोला कि उत्तर प्रदेश में समाजवधी पार्टी और कॉंग्रेस की यहीं दो लड़कों की जोड़ी की 79 सीट्स आएंगी एक बनारस उन्होंने बुला उन्होंने कोट अनकोट क्योटो की सीट हो सकता है बीजेपी जीत जाए ऐसा है मैं उसमें भी कहना चाहू इसमें आप भी उत्तर प्रदेश के परभारी थे सपा और बस्पा का एक बहुत जबरदस अलाइंस ता आरेल डी भी थी इस बार आपको उत्तर प्रदेश का नंबर कैसे दिखाई देता है अखिरेश जी को 79 अपना दिखाई दे रहा है हाँ वो ठीक है भारतिये जंता पा पक्ष का एक मात एजंडा बन गया है इसे आप कैसी देखते हैं कि आपको लगते मोदी फैक्टर है पूरे चुनाफ के अंदर छटे राउंड तक पूरे साथवे राउंड में भी रहेगा जी ये उनको बिचारे वो सोते उठते गाते मोदी जी को ही याद करते हैं क्योंक जिनका लोह डेश बानता है और दुनिया उनको अनुकरण करती है देखती है उनकी बातों को फॉलो करती है तो ऐसे लोगों की चर्चा वो अगर यह मोधी रागना अलापे या मोधी जी के बारे में दिन रात बात न करें तो और करेंगे क्या जी मेरा ले कोई पॉजिटिव एजंडा कभी किसी देश के सामने तो रखा नहीं लेकिन पॉजिटिव एजंडे की आप बात कर रहे हैं लेकिन भारती जनता पार्टी निरंतर पहले राउंड के बाद से दूसरे राउंड से छटे राउंड तक बार बार आरोप लगा रही है कि कॉंग्रेस इंडिया लाइंस इंडी गड़ बंदन जो है वो तुष्टी करण की पॉलिटिक्स को कर रहा है और बहुत सारे आपकी नेताओं के बयान है प्रधान मंतरी म कॉंग्रेस का जो घोश्टा पत्र है उसमें मुस्लिम लीक की छाप है देखिए बहुत सचा ही है सबसे पहली बात कि मोदी जी ने इस देश की सेवा ब्लतौर प्रधान मंतरी दस साल और दस साल में उन्होंने गाउं गरीब वंचेट पीड़ेट सोशेट दलेट युवा क किसान महिला सबकी चिंता की और जितने भी प्रोग्राम जितने भी कारिकरम जितने भी स्कीम्स मोदी जी ने लॉंच की उसका एक मंतर था सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास सबका प्रयास बहुत प्रयास से और बहुत अथक प्रयास से मोदी जी ने देश की पॉल जोडने का काम किया और कभी उन्होंने नहीं कहा कि प्रधान मंतरी आवास योजना से इतने मुसल्मानों को घर बने हैं कभी उन्होंने नहीं कहा कि उज्वला योजना में इतने मुसल्मानों को घर रख दस साल और रिकॉर्ड है सारे देश को एक एक रूप में ला करके उन्होंने सेक्लरिजम का एक पॉजिटिव उदाहर देखा। लेकिन चुनाब। उन्होंने पूरा उदाहर देखर के एक पॉजिटिव रूप में इस बात को रखा। और उन्होंने इस बात को आगे बढ़ाने का काम किया। कॉंग्रेस पार्टी ने अपने मैनिफेस्टों में शडेंत्र पूरवक शब्द मेरा सुझिए का शडेंत्र पूरवक चालाकी से फिर से विभाजेन की बुईज को बोने का काम किया हमारा आइडियोलोजिकल जगड़ा क्या है जस्टिस तो आल, अपीजमेंट तो नन इस पॉजिटिव सेकिलोरिजम उनका नारा क्या है डिविजन और रूल डिवाइड और रूल जब सब को सारी चीजें मिल रही हैं और हमें इसका बखान भी नहीं कर रहे हमारे प्रदान मंतरी क्यों क्योंकि हम जितना ये चर्चा करेंगे उतना सुसाइटी डिवाइड होत में उनको हम स्पेशल रिजर्वेशन देंगे आपने लिखा कि हम उनको स्पेशल ट्रीटमेंट देंगे अगर आप ये लिखते हैं तो माइनौरिटी आएगा ही आएगा क्यों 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 कि जब हम कह रहे हैं कि देश को एक नजर से देखो जस्टिस टू आल सब को ये य यह यह तुम अलग अलग देखने का काम क्यूं करते हो लेकिन तुमने किया फिर मोदी जी को याद दिलाना पड़ा कि यह वो लोग हैं जिनका विश्यस डिजाइन है कि इस देश के संसादरों पर पहला फक मुस्लिम का है मैं नहीं कह रहा हूँ डॉक्टर बन्मोन सिंग ने हैं वो अपने भाषण में कहा कि माइनॉर्टी इसको हम रिजर्वेशन देंगे दो हजार बारा में बारा तो कहले है दो हजार बारा में एक बात हुई थी उसको बारा साल बात पिक कर लिया गया प्रधान मंत्री मोदी ने उसका जिक्र किया हमारे चैनल ने भी उस सामाजिक आधार पर होता है अमीश जी मैं आपसे पूछना चाहता हूँ जब बाबासा वर्ड़ के अमेट करने सम्विधान समीती के सामने और कंस्टिटुएंट असेमली के सामने जब घंटों डिसकॉशन करने के बाद स्पस्ट कर दिया कि धरम के आधार पर आरक्षन न बैक वर्ड की लिस्ट में मुस्लिमों को डाल करके बैक डॉर एंट्री करने का जिसका हाई कोट में उसको स्ट्राइक डाउन कर दिया ये क्या अर्थ बताता है लेकिन ला और जिस पर कॉंगरेस चुप है कि नहीं है तो कॉंगरेस की सरकार ने आंदर प्रदेश में चार करना तक मैं बैकवर्ड का हिस्सा मारने का काम किया कि नहीं किया और सिद्धार अभईया ठाकि चाती ठोक के बोलता है कि यह हम करेंगे या तुम समयदान के खिलाफ काम कर रहे हैं मैं इस बात से एगरी करता हूं कि यह सब कुछ हुआ लेकिन अगर हम देखें तो क्या आपक अगर मुसल्मानों का अरक्षन मिल भी जाएगा तो बीजेपी के पास से क्या चला जाएगा अगर देश निकल जाएगा हां से तो क्या चला जाएगा यह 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 इसी के बराबर तो है मुसलिम लीग का नारा क्या था पाकिस्तान बन गया मोधी जी ने सब को दिया एक किसी को भी नहीं कहा कि ये घर मेंने मुस्लमान को दिया भारत के नागरिक को दिया कभी नहीं कहा उन्होंने उनका भारत के नागरिक को दिया सोच और शब्द मानसिक्ता को बताते है चावल का एक दाना चावल की किसम को बताता है और इसलिए कॉंग्रेस पार्टी और इंडिया लोग ये मोदी जी का विरोध करते करते आज देश का विरोध करने है आपने बंगाल की बात करी वहाँ पर मुस्लिम आरक्षन अबीसी की जातियों में मुस्लिम जातियां डाल दी उसको स्ट्राइक डाउन करा गया लेकिन ममताप एनरजी कह रही है कि हाई कोट के फैसले को नहीं मानेंगी मैं क्या कहता हूँ इसके बिदल सीधे बोलती ना कि मैं समविधान को नहीं मानूंगी पर इस तो समविधान मानने वाले लोग यह क्या समविधान मान रहे हैं जिनकी शब्दावली ऐसी है आपके खिलाफ कोई कोट का जज़्ज्मेंट चला जाए आप यह कहते हैं कि यस वी विल एक्जामने देख ज़्ज्ज्मेंट और टेक लीगल रिसोर्ट लोग लो बैमत fema है तुम्हारे पक्ष का फैसला हो जाए तो कोट अच्छा तुम्हारे तुम चुनाओ जी जाओ तो नहीं तो evm को करो बदना मॉझे तुम्हारे पक्ष में लेक्शन हमारे पक्ष में कोट का फैसला ना है तो को रे जिडीश्यरी बदना मालूを हो गए ऐसे चलता देश पर जब यह फैसला आया वर यू शॉक्ट जो कि आप आपको पता था यह कौन सा जब हाई कोट का फैसला आया ऐसा है कि मैंने तो समविधान पढ़ा हुआ है मुझे तो समविधान मालूम है ना इसलिए OBC कमिशन बारं बार ममता को चिठी लिख रहा विकोकी ए रिजर्वेशन एक पर्टिकलर सामाजिक व्यवस्ता को ठीक करने के लिए दिया गया है उसमें आप नहीं आते हो एक BJP ने आरोप लगाया कि कॉंग्रेश जो है वो अगर आएगी तो सब की संपत्ती को बांट देगी सैम पितुरुदा साब कभी इस पर बयान आया कॉंग्रेश कह रही कि हमारा यह आइडिया नहीं है लेकिन BJP यह आइडिया लाई कहा से है राहुल के मूँ से राहुल ने बोला उन्होंने बोला कि हम फिर से देश के रिसोर्स को हम एनालिसिस करेंगे और देश के रिसोर्स को री डिस्ट्रिब्यूट करेंगे अब इसका कोई और अर्थ होता हो शायद है इचालियन में कोई और अर्थ होता हो तो मैं नहीं जानत लेकिन भारत और इंग्लिश में और हिंदी में इसका मतलब यही निकलता है कि देश की संपत्ती को हम फिर से Re- Assess करेंगे उसको हम Rewyew करेंगे X-ray करेंगे और फिर अब भी डिस्टिब्यूट करेंगे तो मेरी संपत्प्ती का जबाब दिया लेकिन एक प्रश्च्र में जी फैक्च्छ वैक्च्छ लेकिन पिर बीजेपी ने तो बोला कि आप से लेंगे उन्हां तब बीजेपी का कहने का तात्थ पर रहता बहुत संक्यक से देंगे और अर्ब संक्यकों को दे दिने जादा बच्चेवालों को कि उन्होंने कहा ना कि इसका आर्थ क्या बनता है हम क्या सोचेंगे इसमें से मैं एक तरफ बोलूं कि मैं टौफी लेकर के आऊंगा फिर मैंने उनके लिए स्पेशल ट्रीटमेंट रखा हुआ है तो मेरे समझ में नहीं आएगा कि बर्डे का किसको खिलाएंगे जी मैं राम मंदिर की बात कर लेता हूं प्रधान मंतरी मोदी ने मेरे साथ शाक्षातकार किया और उन्होंने पहले भी ये बात को बोला लेकिन उसमें बहुत कॉंग्रेस एक कर देगी कॉंग्रेस को भी पता है कि इसका रियक्षिन बड़ा जबरदस्त होगा ऐसा ना दिल की बाद जोँआ पर आही जाती है वो दिल की बाद जोँआ पर आई है अब जोँआ पर आई है तो उसको आगे लोगों तक समझाना हमारा काम ही है कि दिल के अंदर है क्या यह हैं उनके दिल में लेकिन इसके चुना पोलराइज करने का प्रियास नहीं है आप क्या आप सदातन को गाली दें जी और आप चुप रहें राम के खिलाफ आप एफिडेविट डाले राम कालपनिक है इसका कोई प्रमांड नहीं है इसका कोई वैग्यानिक प्रमांड नहीं है और हम चुप रहें यह कैसे होगा हम राम को लाएंगे की नहीं लाएंगे जी हम राम को लाएंगे की नहीं लाएंगे और फिर लोग बोलते हैं कि जो राम को लाया है वो उनको हम लाएंगे तो हम क्या करें इसमें बताइए तो हमारा राम हमारे लिए आस्था का विशे है पॉलिटिक्स का विशे नहीं है बिल्कुल नहीं पर अड़वानी जिन नी तो यात्रा निकाली है आप लोगों हमसे प्रशन पूछ रहे हैं कि अगर आप राम मंदिर अपरेहल में करते तो ज्यादा अच्छा था अरे भी राम क्या प्राण